आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे एक दिग्गज और शानदार कंपनी के बारे में, जिसमें आपको कहूँगा एक शेयर के बदले आपको दो शेयर मिलेंगे दोस्तों। इन्वेस्टर के लिए लॉटरी और ज़बरदस्त मौका खरीदने वाले के लिए कंपनी के फंडामेंटल देखकर ही यहाँ पर इन्वेस्ट करना दोस्तों। क्या होता है, कंपनी के फंडामेंटल जितने अच्छे रहेंगे उतना ही हमारे लिए भी बढ़िया रहेगा और हमारी भी वेल्थ क्रिएशन उतनी शानदार रहेगी। इसी वजह से आपको कहूँगा इस कंपनी के फंडामेंटल देखना और बाद में इसे आप इजीली डिसीजन ले सकते हैं। पहले स्टार्ट करेंगे कंपनी के क्वार्टरली बेसिस पर हम बात करते हैं जो रिजल्ट आते हैं उसके बारे में। जैसे कि आपको बताना चाहूँगा इसके जो रिजल्ट देखेंगे तो नज़र आता होगा आपको 2020 फर्स्ट क्वार्टर के और साथ साथ सितंबर के आपको कहूँगा 2020 के रिजल्ट, क्वार्टर टू और क्वार्टर वन के रिजल्ट जो है उसको कंपेयर करेंगे। यहाँ पर आपको नजर आएगा ज़बरदस्त तरीके से कंपनी का जो आपको कहूँगा सेल्स 111% से ग्रो रहा है और जो कंपनी के यहाँ पर आपको कहूँगा जैसे कि नेट प्रॉफिट की बात करें तो 67% से ग्रो रहा है। तो शानदार बात है कि कंपनी क्वार्टरली बेसिस पर बढ़िया परफॉर्म कर रही है और रिटर्न देने के लिए ज़बरदस्त तरीके से मौका क्रिएट करते हुए नजर आ रही है। यहाँ पर हम नेक्स्ट लेवल पर बात करते हैं कंपनी के कैश फ्लो के बारे में। कैश फ्लो में आपको कहूँगा 115% से कंपनी का कैश फ्लो ग्रो हो रहा है दोस्तों। यहाँ पर आप सभी फिगर देखेंगे तो एक करोड़ में है और कंपनी की कमाई आपको कहूँगा 2016, 17 और 18 तक कुछ भी नहीं थी, उतना ज़्यादा परफॉर्म नहीं कर रही थी। आप खुद देख सकते हैं 2000 आपको कहूँगा 19 में और साथ साथ यहाँ पर मार्च 2020 में देखेंगे तो कंपनी ने कमाई यहाँ पर अच्छी खासी बढ़ाई है, डबल कर दिया। आप यहाँ पर आपको नजर आता होगा 57 करोड़ कमाती थी तो आप देख लीजिए 123 करोड़ कमा रही है। तो इसमें कमाई कंपनी की बढ़ती हुई नजर आ रही है, इस वजह से यहाँ पर भी कंपनी का परफॉर्मेंस कुछ अच्छा नजर आ रहा है। अब यहाँ पर नेक्स्ट लेवल पर बात करते हैं कॉर्पोरेट एक्शन के बारे में, जैसे कि इसमें कंपनी ने कब तक डिविडेंड दिया है, कितनी बार डिविडेंड दिया है, उसके बारे में बात करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको नजर आएगा 2015 से लेकर 2019 की बात करें कंपनी ने कुछ ना कुछ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं डेढ़ रुपये का डिविडेंड हो या साथ साथ आप यहाँ पर देखेंगे तो कंटिन्यू कंपनी ने डिविडेंड देने की कोशिश की है। यहाँ पर आपको कहूँगा डिविडेंड देखना किस लिए, आपको कहूँगा ये जो पैसे मिल रहे हैं एक दो रुपये वो मायने नहीं रखते, बट ये चीज़ें देखकर क्या समझ में आता है कि कंपनी क्या करती है कि कंपनी प्रॉफिट कमा रही है, ये समझ में आता है, क्योंकि जो कंपनी कमाएगी नहीं ना वो आपको दे नहीं सकती दोस्तों, इसको भी आप समझ लेना। जो कंपनी कमा सकती है वही आपको दे सकती है, प्रॉफिट होगा तभी तो आपको डिविडेंड देगी। और आपको कहूँगा कंपनी ने 2020 में, जैसे कि अभी कहूँगा कंपनी ने कर दिया देखिए स्प्लिट, एक शेयर के बदले आपको दो शेयर मिलेंगे। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा टेन इस टू फाइव में, यहाँ पर इसका रेशियो भी देख सकते हैं टेन इस टू फाइव में आपको कहूँगा कंपनी ने स्प्लिट कर दिया है। बोल तो एक शेयर के वो स्लाइसेस करेंगे, आपको कहूँगा टुकड़े करेंगे और उसको कहूँगा दो कर देंगे। बिल्कुल आपको कहूँगा जो यहाँ पर 100 का शेयर होगा तो 50-50 में उसके दो शेयर हो जाएंगे। यहाँ पर हम नेक्स्ट लेवल पर बात करते हैं कंपनी के शेयर के प्राइस की, तो आपको कहूँगा ज़बरदस्त तरीके से शेयर यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये करीब नजर आता है। और परफॉर्मेंस देखिए आप छः महीने के रिटर्न की बात करें कंपनी के तो यहाँ पर आपको नजर आएगा लगभग बात करें तो सत्तर परसेंट का रिटर्न आपको छः महीने में, और प्राइस भी देखेंगे तो आपको साठ रुपये दोस्तों पर शेयर पर कमा के दिए हैं। बढ़िया बात है, जितनी ज़्यादा क्वांटिटी उतना बढ़िया तरीके से परफॉर्मेंस और उतना बढ़िया रिटर्न आपको मिलेगा। यहाँ पर हम कंपनी के मार्केट कैप की बात करते हैं, आपको कहूँगा मार्केट कैप देखने के बाद आपको बहुत ही ज़्यादा तरीके से समझ में आएगा कि स्टॉक में एक्चुअल चल क्या रहा है। कुछ चीज़ें बढ़िया तरीके से अच्छी समझ में आ जाती है दोस्तों, बट कुछ चीज़ें वो भी देखना पड़ती है कि उसमें क्या यहाँ पर इशू चल रहे हैं और कंपनी में क्या कमियाँ नजर आती है उसको भी।
यहाँ पर हम कंपनी के प्रमोटर की होल्डिंग देखेंगे तो बहुत ही अच्छी नजर आएंगी, 55% के ऊपर का स्टेक उनके पास नजर आता है। बट यहाँ पर आपको एक चीज़ देखना पड़ेगी, देखिए इसके जो मार्केट कैप की बात 2000 आपको कहूँगा कंपनी का 2000 करोड़ से भी ज़्यादा मार्केट कैप होना चाहिए, वैसी कंपनी नहीं है दोस्तों ये। ये कंपनी देखेंगे तो 200 आपको कहूँगा 221 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। और यहाँ पर एक बात देखें तो आपको नजर आएगा कि इसका जो मार्केट कैप है उससे तो ज़्यादा कंपनी पर कर्जा है। इस बात को भी यहाँ पर नोट करना पड़ेगा। क्या होता है, कंपनी में लॉटरी लग चुकी है, सही बात है, बट यहाँ पर यह भी देखना चाहिए कि इसमें फंडामेंटल कितनी कंपनी अच्छी है बोलकर। क्या होता है, कुछ स्टॉक आपको पैसे कमा के देंगे, कुछ शेयर आपको समझा के देंगे कि दोस्तों आप ऐसे शेयर में नहीं रहना है बोलकर। अब यहाँ पर इसके अर्निंग पर शेयर की बात करें तो निगेटिव है दोस्तों। मैं हर वक्त आपको ये अर्निंग पर शेयर क्यों दिखाता हूँ ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि आपको पता चलेगा कि इस कंपनी में आपको बेनिफिट किस तरीके से मिलेगा। यहाँ पर इसका आरओसी देखेंगे वो भी कम नजर आता है और सेल्स की बात करें वो भी माइनस में है। तो इसलिए मैं आपको हर वक्त कह रहा हूँ कि जो भी कंपनी आप इन्वेस्ट करें या शेयर देखें उसके फंडामेंटल देखकर ही इन्वेस्ट करना। अब इसके रिटर्न की बात करें तो छः महीने में स्टॉक ने अच्छा परफॉर्म किया, तीन महीने में अच्छा परफॉर्म किया, बट पिछले दस सालों की बात करें तो कंपनी अंडर वैल्यूड चल रही है दोस्तों। बिल्कुल आप कहूँगा बहुत ही महंगे दाम का शेयर एक ही लिमिटेड रेंज में बिजनेस कर रहा है, क्योंकि वजह है दोस्तों इसका जो बिजनेस है वो टेक्सटाइल बिजनेस कंपनी करती देखिए टेक्सटाइल का बिजनेस, इस वजह से इसमें यहाँ पर परफॉर्मेंस अच्छा नजर आ रहा है। यहाँ पर इसके प्रमोटर की होल्डिंग की बात करें तो कहूँगा 55% का स्टेक प्रमोटर के पास, म्यूचुअल फंड के पास नहीं, फॉरेन निवेशक नहीं, इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन नहीं, डीआईएस नहीं है, ये बड़े इन्वेस्टर नहीं है। यहाँ पर देखिए छोटे निवेशक, छोटे निवेशक ज़बरदस्त तरीके से खरीदारी, 44% का स्टेक उनके पास, क्योंकि उन्हें पता है कि कंपनी अच्छी होगी। बिल्कुल नहीं दोस्तों, क्योंकि कंपनी ने परफॉर्मेंस कुछ ही करके दिखाया नहीं अभी तक। यहाँ पर आप देख सकते हैं टेक्सटाइल का बिजनेस में आपको कहूँगा जितनी भी टेक्सटाइल की कंपनीज है उसमें से बहुत ही कम दोस्तों परफॉर्म करती है, क्योंकि उनके अंदर कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। कंपनी का नाम देख सकते हैं दोस्तों, आपको नजर आएगा बनारी अमन नाम है इस कंपनी का, और कंपनी टेक्सटाइल का बिजनेस करती है। यहाँ पर आप इसके टेक्सटाइल के बिजनेस में देखेंगे तो अच्छा वेटेज रखती है, बट कंपनी का जो परफॉर्मेंस रह रहा है कमाई के बारे में तो उतना कुछ खास नज़र नहीं आ रहा है। इस वजह से आपको कहूँगा इसमें यहाँ पर फ्रेश बाइंग करना चाहेंगे वो बाइंग मत करना दोस्तों। जिनके पास है वो यहाँ पर खरीद कर रख सकते हैं, उनके पास है तब तक वो बेनिफिट उठाना चाहेंगे उठा सकते हैं स्प्लिट का, और बाद में एग्जिट कर सकते हैं। मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट आप यहाँ पर आपके खुद का डिसीजन आप खुद ले सकते हैं। आई होप आप ये चीज़ें देखकर डिसीजन ईजिली ले सकते हैं कि किस तरीके से इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है या करनी है बोलकर। Thank you so much.